गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको बताऊंगा, यदि आप लोगों के दांत में दर्द रहता है तो उनसे छुटकारा पाने के लिए आप घरेलू उपयोग क्या कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आखिर दांत दर्द क्यों होता है और इनके लिए आप लोग घरेलू उपाय क्या कर सकते हैं। तो वीडियो पूरा देखते रहे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो आपको बता दूं कि दांत जो दर्द होता है इसका क्या कारण है। इसका यही कारण है दोस्तों कि दांत का जो जड़ होता है उसका कमज़ोर हो जाना या गलत तरीके से आप लोग दांतों की सफाई करते हैं तो जिनके कारण भी दांत दर्द हो जा दांत में दर्द होने लगता है। या तो हो सकता है कि दांत के टूटने से भी आपको दांत में दर्द हो सकता है, या तो जिसको कहते हैं अकल दाढ़ यानी अकल चौवो, विजडम टूथ टूथ निकलने के दौरान भी नए दांत जब आने लगते हैं तो हमारे दांतों में दर्द रहती है। या तो आप लोग अधिक मीठा खाना पसंद करते हैं तो उनसे भी दांत में दर्द हो सकता है। ठीक है दोस्तों, या तो हो सकता है कैल्शियम की कमी के कारण भी दांत कमज़ोर पड़ जाता है, जिस कारण दांतों में दर्द होने लगता है। या तो दांत में बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो गया है, उनके कारण भी दांतों में दर्द रहता है। तो उस दांत के दर्द का घरेलू उपचार आप लोग कम समय में क्या कर सकते हैं। तो पहला जो दोस्तों है उसके लिए आपको लौंग का प्रयोग करना होगा। जी हाँ, आपने सही सुना। इनके लिए आप लोगों को एक लौंग को दांत के नीचे दबाकर रखिए, आपको बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। लौंग का तेल भी दर्द को भगाने में बहुत ही अच्छा माना जाता है। दूसरा जो दोस्तों है वह है लहसुन। जी हाँ, इनके लिए आपको दांत में जहां दर्द हो रहा है उस समय आप लहसुन को चबा सकते हैं, क्योंकि इनके अंदर जो होता है, लहसुन के अंदर जो होता है एक प्राकृतिक जीवन रोधी एजेंट होता है जो आपके दर्द को समाप्त करने में अच्छा होता है। अगला जो दोस्तों है वह है हींग का आप लोग प्रयोग कर सकते हैं। जी हाँ, उनके लिए आप लोग चुटकी भर हींग को मौसमी के रस में मिलाकर रुई में पहले लगा लीजिए और उसके बाद जहां दर्द हो रहा है आपके दांतों में वहां पर आप लगा सकते हैं। यह घरेलू उपाय सबसे अच्छा है। अगला जो दोस्तों है वह हल्दी है। जी हाँ, आपको बता दूं, हल्दी, नमक और सरसों का तेल का पेस्ट पहले बना लीजिए और फिर दांत जहां दर्द हो रहा है वहां पर लगाइए, बहुत ही जल्दी आपको आराम देखने को मिलेगा। अगला जो दोस्तों है दांत के दर्द के लिए वह है आलू का आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ, आपको बता दूं, पहले सबसे पहले आप लोग आलू का छोटा छोटा टुकड़ा काट लीजिए। ठीक है, कच्चा आलू होना चाहिए, पका हुआ आलू ना होना चाहिए। ठीक है, छोटा छोटा टुकड़ा काट लीजिए और उसको अच्छी तरीके से आप लोग चबाएं मुंह में।
इससे कुछ देर में ही आपका दांत दर्द जो है वह बहुत सही हो जाएगा, आराम हो जाएगा। अगला जो दोस्तों है वह है प्याज। जी हाँ, दांत दर्द की परेशानी में प्याज बहुत ही कारगर साबित होता है। प्याज अपने गुणों के कारण मुंह के जीवाणु और बैक्टीरिया को नष्ट कर देता है, ख़त्म कर देता है। दांत में जो भी दर्द हो रहा है, प्याज के टुकड़े को सिर्फ आप दांत के पास रखिए और हल्का हल्का चबाएं, आपका जो दर्द है वह समाप्त हो जाएगा। अगला जो दोस्तों है वह है बेकिंग सोडा का आप लोग उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको रुई को पानी में डालकर पहले निचोड़ लीजिए, फिर उसके बाद बेकिंग सोडा उस पर हल्का सा छिड़क दीजिए। फिर इसे दर्द वाले दांत पर अच्छी तरीके से ले जाकर, अंदर ले जाकर उसको घुमाएं। इनके अलावा आप लोग गुनगुना पानी में बेकिंग सोडा डालकर भी कुल्ला कर सकते हैं, मुंह में पानी डालकर गड़गड़ गड़गड़ कर लेना है। इनसे भी दांत दर्द जो हो रहा है वह आपका सही हो जाएगा। अगला जो दोस्तों है वह है अमरूद का सेवन कर सकते हैं। जी हाँ, इनके लिए आप लोग अमरूद के पेड़ की ताज़ी पत्तियों को एकदम साफ सुथरा धो लीजिए, साफ करके फिर उसको मुंह में चबाएं, आपको बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। या तो आप लोग ताज़ी पत्तियों को भी पानी में उबाल कर ठंडा पहले कर लें, इसमें नमक मिला लीजिए, उसका कुल्ला भी कर सकते हैं। ठीक है, इससे भी आपको दर्द में बहुत ही आराम मिलेगा। दांत का जो दर्द है वह आपके खान पान पर भी डिपेंड करता है। उनके लिए आप लोगों को अपने खान पान पर ध्यान देना होगा कि यदि आप लोग मीठा खाते हैं, चिपचिपा पदार्थ खाते हैं तो उनका आप लोग कम से कम हो सके सेवन करें। ज़्यादा अधिक मात्रा में ठंडा या गर्म चीज़ का सेवन बिल्कुल भी ना करें। कुछ भी खाएं उनके बाद आप लोग ज़रूर कुल्ला करें, हाथ डालकर अच्छी तरीके से दांतों की सफाई ज़रूर करें। ठीक है दोस्तों, ये था कुछ घरेलू उपाय। यदि आप लोगों के दांतों में ज़्यादा दर्द है तो आप लोग डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। यह सिर्फ घरेलू मान्यताओं पर आधारित था। आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं कोई नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए, मस्त रहिए, खुश रहिए, टेक केयर।